कि यहां पर पहला कोस्टन दिया गया कि 0 और 6 का जो महत्म साफ़ोर्ट तक मतब हाई कामन फैक्टर अर्था अर्थात मासा क्या होगा दोस्तों यूपी पीश्यस मेंस दोसर चेका कॉस्टन है पहला अल्टेनटीव जीरो दूसरा वन और तीसरा यहां पर थिरी दिया गया है और शूथा अर्टेनटीव की बात करीगे आप परिभासित दिया गया है तो राई टेल सूरा परिभासित ही होगा क्योंकि आप जानते हैं कोई भी डिजिट होती उसका कम से कम डो फैक्टर तो होता है लेकिन 0 का यसा कोई फैक्टर नहीं होगा जीरो का कामन की बात आप एक multiply तो कर सकते हैं मतलब एक उसके साथ लगा सकते हैं मिन कि एक और वो डिजिट्स है मतलब one multiply six हो गया one multiply three हो गया इस तरह से six करेंगा one multiply six हो जाएगा तो यहाँ पर one one common होगा तो इसका मासा अगर पूछेगा one और six का तो आपका one होता लेकिन यहाँ पर जीरो की बात करतेगा किसी डिजिट के साथ तो उसका जो आप अपाईभासित होगा तो उम्मीद करता हूं कर सचाना पची तरह समझ गया होंगे चलते अग्ले प्रस्ट सेकंड को सन की बात करींगे यहाँ पर दिया गया कि दो संख्या कर्यों रेशियो दिया फाइप रेशियो शिक्स दिया गया है और इसका लासा छे सो साट दि लेंगे जो रेशियो में दिया गया है 5X कर देंगे दूसरी संख्या को दोस्तों मृल्टिपल करके 6X बड़ी संख्या को कर देंगे बराबर लासा यहाँ पर 650 दिया है 360 रख देंगे मासा को यहाँ पर आपको X समाल लेने हैं अब यहाँ पर एक से कैंसल हो जाएगा और इसका मल्टिपलाइगे तो पांचंग 30X हो जाएगा इस तरह सो जाएगा यहाँ यहाँ पर 360 आपका हो जाएगा जिरे सी जिरे हम कैंसल कर देंगे तीन से यहाँ पर डिवाइट कर देंगे 326 326 मतलब X की जो बैलू निकल के आएगी वह 22 हो जाएगी दोस्तों प्रस में बोला कि छोटी संख्या क्या होगी तो छोटी संख्या आपर 5X होगी बड़ी की बात करेंगे दो 6X होगा यहाँ पर बैलू को रखना है कि 5 मल्टिप्लाइट 22 मल्टिप्लाइग कर देंगे तो आपका पांदूनी दस पांदूनी दस मतलब 11110 आपका जो है राइट एंसर होगा अल्टरनेटिव रिकॉर्डिंग की बात करेंगे तो डी अल्टरनेटिव आपका करेंट होगा तो उमीद करता हूं इस क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से समझ गया होगे वीडियो क मतलब कि यहां पर आउस्त गती के आत करना होगा दोस्तों तो बात अबको बताना चाहेंगे अगर डिस्टेंस सेम है और स्पीट डिफ्रेंट डिफ्रेंट है मतलब यहां पर एम आ लेता हूं और गन्तव बैस्थान को भी मानता हूं तो स्पीड क्या है पहले ऐसे जाता और यहाँ पर जब रिटर्न होता दोस्तों 700 km प्रतिहावर आपको बताने चाहें कि जब दूरी सेम होगा चाल अलग लग होगा तो यहाँ पर सूत्र जो है तो एकस वाई एकस प्लस वाई होता है आपको यही सूत्र apply करना है answer आ जाएगा मतलब कि यहां पर two multiply कर देंगे दोस्तों पहला दिया 500 दूसरा दिया है 700 कर देंगे आपको पता है कि यहां पर speed को चाल को दोनों जोड़ना है साथ पंच बारा हो जाएगा और डबल जिरी यहां पर cancel कर देना आप जो है five eight or three one remain होगा और इतना किलोमेटर आएगा तो मतलब recording to alternative देखेंगे तो डी alternative आपका correct होगा तो आपको बताना चाहेंगे जब distance same होगा speed अलग अलग होगा तो two xy upon x plus y apply करने हैं और आपका आउस्त गैती आउस्त चाल जो दिया रहेगा दोस्तों वह आपका निखल जाएगा तो मीद करता हूँ आप इस person को अच्छी तरह से समझ में आगया होगा चलते अगले प्रसंट की बात करेंगे फोर नंबर प्रसंट की जो फोर नंबर का प्रसंट है most important दोस्तों प्रसंट है वीडियो की सिब्ना करें यूपी पीशेस में दोजार आट का portion है आपर दिया कि एक टेक्स जो है नगर की टैक्सी भाड़े का निश्त धन्रासी के सास्थ साथ दूरी तैकरने के हिसाम में भाड़ा समलित है प्रसंट मतलब क्या हो रहा है कि 13 किलो मीटर की अगर कोई यात्रा करता है तो भाड़ा 96 रूपय उसे पे करना होगा अठरा किलो मीटर यात्रा करता है उसे 131 रूपय पे करना होगा प्रसंट होता कि किसी बेक्ति को 25 किलो मी किलो मीटर की बात करेंगे तो भाड़े का अंतर बटा दूरी का अंतर कर देंगे तो एक किलो मीटर का भाड़ा पता चल जाएगा मतब भाड़े का अंतर करेंगे तो यहां पर बॉन 31 माइनस कर देंगे आप जो है 96 करने है और अपान करना है अब बात होती है दूरी का अनतर करेंगे दूरी का मतब 18 माइनस नहां पर इस टाइब का प्रस्ट मनेगा तो ऐसे आपको करने हैं अब लेस करेंगे तो 35 हो जाएगा और अपान में 5 हो जाएगा दोस्तों 535 मतब एक 275 रूपय आ जाएगा अल्टरनेटिव कोडिंग देखेंगे तो सी अल्टरनेटिव आपका करिक्ट होगा तो जब इस तरह से प्रस्ण बनेगा तो आपको शेम इसी बेसिक क्लियर करने उम्मिद करता हूं कोस्टन समझ में आ गया होगा चलते अगले प्रस्ण की बात गया अगर सेकंड में दिया गया मतलब अल्टरनेटिव आपको सेकंड दिया गया तो जान लेजिए कि सारी यूनिट को मीटर प्रती सेकंड में चेंज करने हैं अगर आंस्वर में आपको घंटे दिया गया दोस्तों तो जान लीजिए कि सारी यूनिट को किलोमेटर प्रत चालिस मीटर आपकीदूरी होजाएगी चुपि हमें मीटर में ही अंसर आ रहा तो इसको में गुजदे इसको चेंज नहीं करना है लेकिन यहां पर जो क् favoms फ्रतिहावर दिया गया दोस्तों इसको मीटर में करेंगें तो यहां पर aver प्रति से किसी को करने तो पांच बटे 18 से गूड़ा करना है दोस्तो किलोमेटर प्रती हावर में चेंज करनी है तो आटवर बटे पांच से करना है 18.3 15 15 15 प्रतिश्च शेकंड आ जाए गए यह आपका चाल हो गया अब बात होता है समय बरावर क्या होता है दूरी बैटा चाल तो दूरी यहां पर 240 कर देंगे बैटा आपका जो चाल दिया गए 15 कर देंगे दोस्तों और यहां पर 15 से डिवाइट कर देंगे तो 16 टाइम जा है 130 मिटर नंबे पुल को ट्रेन पार कर जाएगी अल्टरनेटिव रिकॉर्डिंग देखेंगे दोस्तों तो भी अल्टरनेटिव आपका करेक्ट होगा तो छे नमबर प्रस्ण की बात करेंगे दूस्तों आप पर दिया कि मोटर चालक 240 कि दूरी मतलब डिस्टेंस दे दि दूरी को वापस आने में 6 घंटे का समय लगता है तो कहरा कि संपूर यात्रा में आवसट चाल गयाद करेंगे प्रस्ण होता है कि कोई दूरी अगर सेम है और चाल अलग-अलग दिया गया तो उससे संपूर जो है आवसट चाल गयाद कर सकते है तो एक्स वाई अपान कर तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर एक तो चाल दे दिया है साथ किलोमेटर प्रतिहावर जब वापस आता है दोस्तों तो दूसो चालीस जो दूरी दिया गया है दूसो चालीस आपका दूरी हो गया और छे घंटे का समय लगता है तो यहाँ पर चाल बराबर क्या होता है दूर अपने एक्स प्लस वाई मतलब यह आप क्या निकाल रहे हैं यहाँ पर आउस्ट चाल निकाल रहे हैं क्लियर अपलाई करने हैं दोस्तों यहाँ पर टू मल्टिप्लाई कर देंगे यहाँ पर चालीस मल्टिप्लाई साथ कर देंगे क्लियर आप चालीस और साथ को आट होगा डबल जी डबल जी का एंसर कर देना बस यहाँ पर टू सिक्स और फूर का मुल्टिप्लाई कर देगे तो और तालिस किलो मेटर प्रतिहावर आएगा एकॉर्डिक टू अल्टेंटेटिव देखेंगे तापका भी अल्टेंटेटिव करेक्ट होगा तुम्हीत करेंगे भात करेंगे नंबर सेवन की यहाँ पर प्रicação की तो यहां पर दियागा कि एक विकती ती सामान-धूरियों को, एक्स किलोमेटर प्रतिहावर गति क्या हो रॉस्त के अब मतलब कि अभी हमने दो प्रसनाल लेडिया पो क्लेर करवाया कि आउसद गती क्या होता है आउसद गती का सूथ 2, xy अपन x-y होता है लेकिन वहां पर बात ही होती है दोस्तों कि दूरी सेम होगा जैसे कि इस क्वेशन में दूरी सेम है लेकिन यहां पर स्पीड दो ही दिया रहता है, मतनम जाने वाले स्पीड और जो हें, वापस आने वाला स्पीड दिया रहता है, क्लियर. जब यहां पर बात होगी, कि जो दूरी समान है, और जो स्पीड अलग-अलग रहता है, तो तीन दिया रहेगा तो आपको यह फार्मूली लगान है दोस्तों दो दिया रहेगा तो आपको टू एक्स वाई अपान एक्स प्लस वाई फालो करने है क्लियर यहां पर दो चाल की बात करेगा तो आप यह फार्मूला अप्लाई करें कि तीन चाल की बात करेगा तो यह जो फर्स्ट अल का का मतलब यहां पर हम मा लेते हैं X का तीन बटा फांच भाग जो काम है दोस्तों एक दिन में करता है तो क्रास मल्टिपल कर देंगे तो क्या होगा क्रास मल्टिपलाई कर देंगे तो 3X इक्वल हो जाएगा 5 और X बराबर हो जाएगा 5 अपां 3 हो जाएगा क्लियर सेज की बात करेंगे दोस्तों तो 1-5 अपां 3 कर देने हैं सेज जब भी फ्रैक्शन में सेज निकालना होगा तो 1 से ही आपको माइनिस करने हैं यहां पर ध्यान देंगे माइनिस का साइन नहीं दिया तो उसको नहीं इग्नोर कर देंगे 3-5 करेंगे मतलब जो घट किय लिया का माने मल्टीपल कर दिया और तीन बटा पांच भाग करता एक दिन में बराबर एक रख दिया जो आया आपका पांच बटा तीन आ गया दोस्तों और यहां पर सेज काम की बात करेंगे कोई फ्रैक्शन अगर भीन में डिजिट दिया गया है बटा दो दिया तीन पूरा कर सकते हैं तो आगे प्रस्न होता कि वही कार को दस दिन पूरा करने के लिए कितने आदमी लगेंगे तो सिंपल कोशन है दोस्तों यहां पर 120 लिखने हैं मतलब यहां वन इंटू डी वन करेंगे आप डबलू वन का जो सूतर होता ही इस तरह से करने हैं 120 और देखेंगे तो आपका बी अल्टरनेटिव करेक्ट होगा सिंपल कोशन था इस तरह से यहां पर टेन नमबर प्रस्न और लास्ट प्रस्न की बात करेंगे तो दो संख्याओं को योग चालिस दिया गया उसका अंतर चाड़ दिया गया दोस्तों तो उन संख्याओं का अधि से नहीं लगाना है कि संख्याओं का योग चालिस एकस प्रस वाई बर चालिस करेंगे एकस माइनस स्वाइ बर पॉर somethin करेंगे बड़ी संख्या क्या निकाल एक आसा नहीं करना है आपको बताना चाहेंगे कि बड़ी के लाजिक क्या होता योग और यहां पर अंतर को माइनिस कर देना है भाग दो दे देना है और अंतर कर देंगे दोस्तों तो 36 आ जाएगा आपका 36 बटा दो हो जाएगा कट कर देंगे तो यहां पर अठरा आ जाएगा रेशियो निकल गया कि वह बड़ी संख्या चोटी संख्या का रेशियो अब कट सकता है 2 से कटेंगे 2 98 हो जाएगा 2 से करेग यारा तो राइट हैंसर की बात करेंगे तो यारा अनुपाते ना होगा D इक पार फिर बताना चाहेंगे बड़ी संख्य जब बोलता है दोस्तों तो योग और अंतर को जोड़ के 2 से भाग देंगे बड़ी संख्या निकल जाएगी छोटी संख्या की बात करेगा योग और अंतर को माइनस करने हैं उसके बाद दो से भाग देंगे तो छोटी संख्या निकल जाएगी तो उसके बाद यहां पर रेशियो पूछ रहा था रेशियो आपने रखना हो रखना है कट करना आपका ए अगर वीडियो चलागे तो फ्ली लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू फो अच्छी दिश्टाइब